Hello everyone, welcome back to Priyankanetclasses. So basically आज के इस lecture में हम लोग NET JRF and SET के paper-1 की research aptitude की यूनिट को कंटिन्यू करने वाले हैं। Research aptitude का lecture 15 है। अगर आप में से किसी ने फर्स्ट 14 लेक्चर्स को मिस किया है तो research aptitude की जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप जाइए वहाँ से जाके सारे के सारे लेक्चर्स को अच्छे से कवर कीजिए। कमिंग टू आज का हमारा फिफ्टींथ lecture, जिसमें मैं आप सबके साथ क्या डिस्कस करने वाली हूँ, जिसमें मैं आप सबके साथ डिस्कस करने वाली हूँ researchdesign, राइट। पूरा टॉपिक researchdesign का मैं डिटेल में डिस्कस करने वाली हूँ, क्या होती है, क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखा जाता है जब आप researchdesign बनाते हो, तो ये सब चीज़ें आज हम डिस्कस करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। But before going on that मैं बता दूँ, मेरा नाम priyankanathani है। मैंने अपना NET and JRF qualify किया हुआ है COMMERCE सब्जेक्ट से अपने पहले ही अटेम्प्ट में 99.55 PERCENTILE के साथ। साथ ही साथ मैंने अपना netinmanagement भी क्वालिफाई किया हुआ है अपने पहले ही अटेम्प्ट में। साथ ही साथ मैंने महाराष्ट्र SET को भी क्वालिफाई किया हुआ है COMMERCE सब्जेक्ट से अपने पहले ही अटेम्प्ट में। So this was my brief background. Coming to जो स्टूडेंट्स अभी तक मेरे साथ Telegram Channel पर नहीं जुड़े हुए हैं, उन सबके लिए जो Telegram Channel का लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जाइए वहाँ से जाके Telegram Channel को ज़रूर से ज्वाइन कीजिए, बिकॉज पेपर से रिलेटेड कोई भी नोटिफिकेशन से अपडेट्स आती हैं, lecture से रिलेटेड भी कोई अपडेट्स होती हैं, तो मैं सबसे पहले टेलीग्राम पे ज़रूर शेयर करती हूँ। तो जाइए वहाँ से जाके उस चीज़ का भी बेनिफिट लीजिए। कमिंग टू आज का हमारा lecture जो कि है researchdesign के ऊपर, राइट। आज के lecture में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, हम डिस्कस करने वाले हैं सबसे पहले पहले तो researchdesign होती क्या है, उसका मीनिंग क्या है, पहले तो वो देख लेते हैं, और फिर हम देखेंगे researchdesign के क्या-क्या पार्ट्स हैं, कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, क्या-क्या चीज़ों को मिला के आप एक researchdesign पूरी तरीके से बना सकते हैं, राइट। सो सबसे पहले पहले मीनिंग देख लेते हैं। सबसे पहले पहले तो मीनिंग क्या है, researchdesign is a conceptual structure within which the research is to be conducted. ये क्या है, कंसेप्चुअल स्ट्रक्चर। कंसेप्चुअल स्ट्रक्चर यानी आप सिर्फ अपने, अ, बोलते हैं ना, अपने माइंड में एक, अ, स्ट्रक्चर बना रहे हो कि ठीक है ऐसे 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 मुझे अपनी research को कंडक्ट करना है। यानी मैं बेसिकली बोल सकती हूँ ये क्या है, एक तरीके का ब्लूप्रिंट है। क्या है, एक तरीके का ब्लूप्रिंट है। ब्लूप्रिंट किसके लिए है, for the collection, measurement and analysis of the data. आप क्या कर रहे हो, एक स्ट्रक्चर बना रहे हो कि कैसे मुझे अपनी research करनी है, राइट फ्रॉम कि आप, अ, research की प्रॉब्लम क्या होगी, उसका हाइपोथेसिस क्या होगा, फिर उस, उसमें हाइपोथेसिस को टेस्ट कैसे करना है, डेटा को कैसे कलेक्ट करना है, डेटा को कैसे मेजर करना है, डेटा को कैसे एनालाइज करना है, ये सब कुछ आप क्या करते हो, researchdesign के टाइम पे तैयार करते हैं। इसलिए हम बोलते हैं researchdesign बेसिकली क्या है, researchdesign बेसिकली ब्लूप्रिंट है research का। क्यों? क्योंकि जैसे आप देखते हो इंटीरियर डिज़ाइनर्स होते हैं, वो कैसे घर बनाने से पहले, ऑफिसेज बनाने से पहले क्या करते हैं, पूरा एक नक्शा बनाते हैं कि कैसे कैसे क्या क्या होगा, राइट। वैसे ही एक रिसर्चर भी क्या करता है, एक जो रिसर्चर रहता है वो भी कोई research अंडरटेक करने से पहले वो रिसर्चर भी क्या बनाता है, वो रिसर्चर भी सबसे पहले पहले researchdesign बनाता है, यानी ब्लूप्रिंट बनाता है अपनी research का कि मुझे ये research को कैसे अंडरटेक करना है, right from formulating the problem, um, defining the problem, then, uh, making hy-, framing hypothesis, testing hypothesis, collection of data, measurement of data, analysis of data, सब कुछ कौन करता है, रिसर्चर करता है। लेकिन वो सब करने से पहले वो क्या बनाता है, पूरा का पूरा एक researchdesign बनाता है, राइट। इसलिए researchdesign को आप दो वर्ड से इंडिकेट कर सकते हो। एक तो वर्ड है आपका ब्लूप्रिंट, ब्लूप्रिंट बोल सकते हो researchdesign को, जैसे, अ, आपके आर्किटेक्ट्स और इंटीरियर डिजाइनर्स बनाते हैं, या दूसरा आप वर्ड क्या बोल सकते हो, researchdesign क्या है, कंसेप्चुअल स्ट्रक्चर है, ठीक है। I hope researchdesign का बेसिक मीनिंग क्लियर है। दूसरे वर्ड्स में मैं इसको अगर बोलूँ तो researchdesign क्या है, एक आउटलाइन भी है। आउटलाइन क्यों है, of what the researcher will do from writing the hypothesis and its operational implications to the final analysis of the data. यहाँ पे भी वही चीज़ बोली गई है कि ये बेसिकली क्या है, ये बेसिकली एक आउटलाइन है। आउटलाइन है यानी कि पूरा एक, अ, रोड मैप बना दिया जाता है कि ठीक है, रिसर्चर पहले हाइपोथेसिस बनाएगा, फिर उसकी इम्प्लीकेशन देखेगा, डेटा एनालाइज करेगा, सब कुछ right from, uh, framing the problem to hypothesis to data, data collection, analysis, measurement and all of that, and then finally conclusion, सब कुछ रिसर्चर डिजाइन, डिजाइन में क्या करता है, रिसर्चर खुद से पहले क्रिएट करता है, सोच के रखता है, right. So this is what is researchdesign. I hope researchdesign का जो बेसिक मीनिंग है वो क्लियर है आपके माइंड में, राइट। अब कमिंग टू एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको समझनी है researchdesign करने से पहले, जब भी आप कोई research अंडरटेक करते हो तो आपको ध्यान रखना है, सबसे पहले पहले आप क्या करोगे, सबसे पहले पहले आप researchdesign बनाओगे। और जब भी आप researchdesign की बात करते हो तो उसके कुछ ना कॉन्स्टिट्यूएंट्स है, कॉन्स्टिट्यूएंट्स यानी किन चीज़ों को मिला के आपकी researchdesign बनती है। सबसे पहली पहली चीज़ जो आपको researchdesign में बनानी होती है वो है आपकी सैम्पलिंग डिज़ाइन। आप अपने सैम्पल को कैसे डिज़ाइन करने वाले हो, सैम्पलिंग क्या होता है, पॉपुलेशन क्या होता है, सैम्पलिंग के मेथड्स क्या होते हैं, ये सब मैंने पहले लेक्चर्स में कवर किया हुआ है, राइट। जिसमें आप क्या करते हो, सिलेक्ट करते हो आइटम्स को और उनको आगे जाके ऑब्जर्व करते हो अपनी स्टडी के लिए, राइट। उसके लिए अलग-अलग मेथड्स थे, प्रोबेबिलिटी मेथड था, नॉन प्रोबेबिलिटी मेथड था सैम्पलिंग का, राइट। तो वो सब मैंने पहले लेक्चर्स में कवर किया है, राइट। तो सबसे पहली पहली चीज़ जो एक रिसर्चर को ध्यान में रखनी होती है, सबसे फर्स्ट चीज़ अगर वो researchdesign कर रहा है तो उसे क्या बनाना है, सैम्पलिंग डिज़ाइन बनानी है। सेकेंड चीज़, एक बार सैम्पलिंग डिज़ाइन हो गई, उसको सेकेंड चीज़ क्या करनी है, उसको सेकेंड चीज़ करनी है ऑब्जर्वेशनल डिज़ाइन। ऑब्जर्वेशनल डिज़ाइन यानी कि क्या, किन ऑब्जर्वेशंस में वो सैंपल को स्टडी करने वाला है, यानी कि वो देखेगा कि बेसिकली जो भी मेरा सैंपल साइज है उसको मैं कैसे स्टडी करूंगा, ऑब्जर्वेशन मेथड से स्टडी करूंगा, क्वेश्चनर से स्टडी करूंगा, किससे स्टडी करने वाला हूँ, बेसिकली उनको मैं कैसे ऑब्जर्व करने वाला हूँ, वो सब हम किस में डिसाइड करते हैं, वो सब हम ऑब्जर्वेशनल डिज़ाइन में डिसाइड करते हैं। नेक्स्ट जो थर्ड चीज़ है उसे हम क्या बोलते हैं, नेक्स्ट थर्ड चीज़ होती है स्टैटिस्टिकल डिज़ाइन। अब स्टैटिस्टिकल डिज़ाइन क्या होता है, यहाँ पे आप क्या करते हो, यहाँ पे आपके क्वेश्चंस किससे रिलेटेड रहते हैं कि आप कैसे डेटा को ऑब्जर्व करने वाले हो, कैसे जो इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करोगे उसको आप कैसे एनालाइज करने वाले हो। आपने जो भी इंफॉर्मेशन कलेक्ट की है अब उसको एनालाइज कैसे करना है, कैसे कलेक्ट करना है, कैसे एनालाइज करना है, कैसे उसको मेजर करना है, वो सब आप कहाँ पे डिसाइड करते हो। आप जब research design बनाते हो तो आप स्टैटिस्टिकल डिज़ाइन भी उसके अंडर ही क्रिएट करते हो, जिसमें आप ये सब चीज़ों को डिसाइड करके रखते हो। And last and final fourth चीज़ क्या है, फोर्थ चीज़ है आपकी operational design. Fourth and last चीज़ क्या होती है research design के अंदर जो आप बनाते हो वो होती है आपकी operational design. Operational design simply क्या बनाती है, सिंपली आपको बताती है टेक्निक्स जिसके थ्रू आपने जब ऊपर सैम्पलिंग डिज़ाइन बनाई थी, स्टैटिस्टिकल डिज़ाइन बनाई थी या इवन ऑब्जर्वेशनल डिज़ाइन जो बनाई थी, वो सबको आप कैसे कैरी आउट करोगे, कैसे रियल में इम्प्लीमेंट करोगे, उसके लिए आप फाइनली क्या बनाते हो, उसके लिए आप फाइनली ऑपरेशनल डिज़ाइन बनाते हो। यानी मैं सिंपली ऐसे बोल सकती हूँ कि एक रिसर्चर जब research design बनाता है तो वो क्या करता है, सबसे पहले पहले तो वो क्या करेगा, सबसे पहले पहले तो वो सिंपली अपने माइंड में एक आउटलाइन बना लेता है, एक ब्लूप्रिंट बना लेता है कि कैसे मुझे research करनी है। राइट फ्रॉम जब भी वो research design बनाएगा तो वो सबसे पहली चीज़ क्या सोचेगा, मेरी research की प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम स्टेटमेंट क्या है, उसका हाइपोथेसिस क्या है। Then उस हाइपोथेसिस के बाद वो सोचेगा कि मैं, मुझे डेटा कैसे कलेक्ट करना है, कैसे उसको मेजर करना है, कैसे उसको एनालाइज करना है, वो ये सब सोचेगा, राइट। तो ये सब सोचने के टाइम पे, research design बनाने के टाइम पे वो क्या करेगा, कुछ चीज़ों का ध्यान रखेगा। वो कुछ चीज़ें कौन सी है, वो बेसिकली चार चीज़ें। कौन सी है वो चार चीज़ें? सबसे पहले पहले तो सैम्पलिंग डिज़ाइन, सैम्पल को कैसे कलेक्ट करना है, कैसे उसको ऑब्जर्व करना है, वो सब वो चीज़ें ऑपरेशनल डिज़ाइन, ऑब्जर्वेशनल डिज़ाइन में देखेगा। Then statistical design, जो भी मैं डेटा कलेक्ट करूँगी उसको कैसे स्टैटिस्टिकली मैं इंटरप्रेट करूँ। एंड फाइनली आता है ऑपरेशनल डिज़ाइन, जो फर्स्ट थ्री थे उसको कैसे मैं इम्प्लीमेंट करूँ, वो हम डिसाइड करते हैं ऑपरेशनल डिज़ाइन में, right. So these are the constituents of a research design. बहुत ज़रूरी है ये कॉन्स्टिट्यूएंट्स को समझना, because ये कॉन्स्टिट्यूएंसी आपके ओवरऑल research design को क्या करते हैं, एग्जीक्यूट करने में मदद करते हैं, राइट। I hope ये जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स है research design के वो क्लियर है। सो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, because ज्ञान बांटने से ही बढ़ता है। एंड सब्सक्राइब कीजिए अगर आप न्यू हैं तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, take care.